Hello friends, PHP MySQL सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं Introduction to javascript. ये JavaScript का पहला चैप्टर है। आपको मेरे सारे वीडियोस के लिंक बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड मैनर में मेरी वेबसाइट mysirg dot com पे मिल जाएंगे। आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर। हमारे इस कोर्स में बेसिकली हम ये जो कोर्स कर रहे हैं इसके कारण हम वेबसाइट बना सकते हैं, Web application बना सकते हैं और एक Web application को बनाने के लिए मिनिमम हमें जिन जिन चीज़ों की जानकारी होने की ज़रूरत है वो मैं इस कोर्स में कवर कर रहा हूँ पहले। तो HTML, CSS, JavaScript, jQuery, PHP, MySQL, ये हमारे कोर्स के मेन, अ, कंटेंट है। HTML के वीडियोस ऑलरेडी हम, अ, इसमें देख चुके हैं, CSS के भी वीडियोस रखे हुए हैं। आज हम JavaScript का पहला लेक्चर देख रहे हैं। तो आज ये इंट्रोडक्शन लेक्चर है, तो मैं बताऊंगा कि JavaScript क्या है, क्यों है। सबसे पहली बात, JavaScript is a high level untyped and interpreted programming language. देखिए, आप इंटरप्रेटर और कंपाइलर के बीच में फ़र्क जानते होंगे, इसके ऊपर भी वीडियो मेरे चैनल में है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। इंटरप्रेटर और कंपाइलर में बेसिक फ़र्क है। कंपाइलर पहले हमारे प्रोग्राम को एक इंटरमीडिएट फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है और बाद में हम उस प्रोग्राम को रन कर सकते हैं। इंटरप्रेटर में कोई बीच में इंटरमीडिएट फॉर्मेट नहीं होता है। जब भी कोड को रन करना होता है उसी वक्त कोड मशीन फॉर्मेट में ट्रांसलेट होता है, तो कोई इंटरमीडिएट फाइल नहीं बनती है जब हम इंटरप्रेटर का इस्तेमाल करते हैं। तो JavaScript एक इंटरप्रेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, यानी इसमें इंटरप्रेटर का इस्तेमाल होता है। अनटाइप्ड, जैसे अगर आपने JavaScript से पहले कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जैसे कि सी लैंग्वेज पढ़ी है तो आपने वहां देखा होगा इंट, कैर, फ्लोट, डबल, इनको हम बोलते हैं डेटा टाइप, जो कि डेटा की कैटेगरी को दर्शाते हैं। यानी हमारे आसपास बहुत सारा डेटा है, हम कह सकते हैं कि ये डेटा इंट है, ये डेटा फ्लोट है, ये डेटा कैर है। इस तरीके से सी लैंग्वेज में डेटा को कैटेगराइज किया हुआ है। लेकिन JavaScript में ऐसे कोई डेटा टाइप्स नहीं होते। हाँ, इंटरनली वो टाइप मैनेज होता है, लेकिन प्रोग्रामर को कोई डेटा टाइप प्रोवाइड नहीं किया जाता। यानी आप डायरेक्टली यहाँ पर वेरिएबल को यूज़ कर सकते हैं, यहाँ कोई इंट, कैर, फ्लोट, डबल नहीं होता। ये हाई लेवल लैंग्वेज है। लैंग्वेजेस बेसिकली दो तरह की कैटेगरी में होती हैं, low level languages and high level languages. Low level languages machine dependent language होती हैं, आर्किटेक्चर डिपेंडेंट लैंग्वेज होती हैं, जबकि जो हाई लेवल लैंग्वेज होती है वो मशीन इंडिपेंडेंट लैंग्वेज होती है। तो इसलिए JavaScript हाई लेवल है, वो किसी भी मशीन पर, किसी भी प्लेटफॉर्म पे यूज़ की जा सकती है।
Despite some naming, syntactic and standard library similarities, JavaScript and Java are otherwise unrelated. बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन होता है नाम के कारण कि JavaScript और जावा शायद एक ही चीज़ है या कुछ नहीं तो ये तो वो सोच के चलते हैं कि दोनों एक ही कंपनी के प्रोडक्ट होंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये दोनों अलग-अलग लैंग्वेजेस हैं। जावा को आ, हम एक वर्सेटाइल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी बोलते हैं या हम उसे एक टेक्नोलॉजी भी बोल सकते हैं, जबकि JavaScript एक लाइट वेट कहना चाहिए कम रिसोर्स यूज़ करने वाली लैंग्वेज है जिसको कि हम अपने Web application बनाते वक्त एम्बेड करते हैं। तो जावा से JavaScript का कोई लेना देना नहीं है। हालांकि कुछ जगह पर आप सिंटेक्सेस देखेंगे, जो ग्रामर होती है वो सेम है दोनों की, कुछ जगह पर आपको इन्फ्लुएंस दिखेगा जावा का, लेकिन बेसिकली JavaScript और जावा का कोई रिलेशन नहीं है। इनफैक्ट JavaScript सी से ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है। अब बात करते हैं हिस्ट्री ऑफ JavaScript. JavaScript को 1995 में ब्रेंडन एक ने बनाया था और मात्र 10 दिनों में इसका पहला वर्जन उन्होंने लॉन्च कर दिया था। ब्रेंडन एक नेटस्केप कंपनी में काम करते थे और ये वो दौर था जब नेटस्केप नेविगेटर बहुत फेमस था। नेटस्केप का ये एक ब्राउज़र था जो कि काफ़ी पॉपुलर रहा है उस समय। तो नाइन्टीज़ के दशक में जब इंटरनेट ब्राउजिंग का बोलबाला रहा या इमर्जिंग टेक्नोलॉजी थी ये, तब नेटस्केप नेविगेटर एक लीडिंग लीडर के रूप में मार्केट में आया था। वो फ्री ऑफ कॉस्ट अपना जो सॉफ्टवेयर था, ब्राउज़र था, वो प्रोवाइड करता था। बाद में उसको टक्कर मिली इंटरनेट एक्सप्लोरर से जो माइक्रोसॉफ्ट का था, और आगे के काफ़ी लंबे समय तक इंटरनेट एक्सप्लोरर वर्ल्ड में टॉप में बना रहा। एनीवे, JavaScript को मात्र 10 दिन में बना लिया गया ये, लेकिन उसका पहला वर्जन था। इसके बाद में इसके वर्जन को थोड़ा सा मॉडिफाई भी किया, मतलब नेक्स्ट वर्जन भी लाए। और शुरुआत में इसका नाम JavaScript नहीं था, यानी हमेशा से इसका नाम JavaScript नहीं है। शुरुआत में सबसे पहले इसका नाम रखा गया था मोचा। तो नेटस्केप कंपनी के ही एक फाउंडर थे, उन्होंने ये नाम सजेस्ट किया था। इसके बाद 1995 में ही, मतलब मई में ब्रेंडन एक ने JavaScript बनाई थी और सितंबर में इसका नाम फिर चेंज हो गया। यानी अभी तक इसका नाम मोचा था, अब इसका नाम हो गया लाइव स्क्रिप्ट। उसके बाद दिसंबर में ही इसका नाम फिर चेंज करके कर दिया गया JavaScript. ये शायद कहीं पर एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी थी, क्योंकि जावा उस समय की एक हॉट टेक्नोलॉजी थी, तो उनको ये लगता था कि अगर इसका नाम में कहीं जावा शब्द आ जाएगा तो ये मार्केटिंग के लिहाज से बहुत अच्छा पॉइंट होगा, क्योंकि JavaScript और जावा रिलेटेड नज़र आएंगे, तो शायद कुछ फ़ायदा हुआ भी होगा उनको। अब समझते हैं हम JavaScript को यूज़ क्यों करते हैं। देखिए, HTML पढ़ चुके हैं, CSS पढ़ चुके हैं, जिससे कि हम वेब पेज बना सकते हैं। HTML से क्या तय होता है कि कौन से एलिमेंट आपको पेज पर दिखाई देंगे, जैसे टेबल दिखाई देगा, इमेज दिखाई देगी, हाइपरलिंक दिखाई देगा, पैराग्राफ दिखाई देगा, क्या-क्या एलिमेंट दिखाई देंगे ये HTML तय करता है। जबकि CSS ये तय करता है कि वो एलिमेंट्स कहाँ दिखेंगे और कैसे दिखेंगे, यानी उनका डेकोरेशन और पोजीशन। दोनों ही लेकिन लैंग्वेज नहीं है, न तो HTML प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना ही CSS। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वो होती है जिसमें डिसीजन लेने की कैपेबिलिटी होती है कि if some condition then do this, else do that. मतलब कुछ खास कंडीशन आई तो मैं ये करूंगा, नहीं तो ये करूंगा। तो ये डिसीजन कौन ले पाता है? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अब JavaScript एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, तो उसके कारण हम क्या-क्या काम कर सकते हैं। तो JavaScript को मेनली चार रीजन से यूज किया जाता है। पहला है ऐड फंक्शनैलिटी, मतलब आपको अपने पेज पे कोई फंक्शनैलिटी ऐड करनी है। फॉर एग्जांपल आपको अपने पेज पे टाइमर दिखाना है, टाइम चलता रहेगा, या फिर आपको चाहिए कि आपके पेज पर आपने कोई टेक्स्ट लिखा है। आपने कई ऐसी साइट्स देखी होंगी जिसमें कुछ एक पैराग्राफ लिखा हुआ है और जैसे ही आप माउस को उस पैराग्राफ के ऊपर लेके जाते हो, पैराग्राफ के बैकग्राउंड का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है, जिससे कि आपका उस पेज पर उस पर्टिकुलर कंटेंट की तरफ फोकस बढ़ जाए। या हो सकता है कि आप मीनू पे, मीनू किसी मीनू आइटम पे आप ऊपर मीनू रहता है साइट का, उस पे आप माउस लेके जाते हैं तो वहाँ से एक पॉपअप होता है और एक सब लिस्ट मीनू, सब मीनू ओपन हो जाता है। इस तरह का कुछ आपको दिखाई देता है। तो ये सब क्या है? Adding functionality to the page. ये हम JavaScript की मदद से कर सकते हैं कि यदि माउस यहाँ आया तो ये दिखा दो, है ना, या इसका कलर चेंज कर दो। या दूसरा काम होता है इसका वैलिडेट फॉर्म्स, बड़ा ही इंपॉर्टेंट काम है। आप कई तरह के फॉर्म भरते हैं, जैसे आप जब लॉगिन करते हैं किसी भी साइट पे तो लॉगिन का वो एक फॉर्म होता है, एक टेक्स्ट बॉक्स होता है, उसमें यूज़र नेम डालते हैं, फिर एक टेक्स्ट बॉक्स होता है उसमें पासवर्ड डालते हैं, फिर बटन पे क्लिक करते हैं। That is nothing but a form. Form क्या है? जिसमें आप अपनी कुछ डिटेल्स फिल करके सबमिट करते हैं। या आप कहीं रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो फॉर्म है, कहीं इंक्वायरी करते हैं तो फॉर्म है। तो फॉर्म आप कई जगह भरते हैं, रेलवे रिजर्वेशन कराते हैं तो आप फॉर्म भरते हैं। तो ये जो फॉर्म जब आप फिल करते हैं तो कई बार आपने देखा होगा कि आप फिल करते हैं और फिर जब सबमिट करते हैं तो वो सबमिट नहीं होता है, बल्कि आपको बताता है कि आपने कोई फील्ड खाली छोड़ दी है, कोई फील्ड थी जो मैंडेटरी थी, कंपलसरी थी, लेकिन आपने उसमें फिलिंग नहीं करी है। तो एक तरह का एरर मैसेज आपको बताता है। ये है फॉर्म को वैलिडेट करना, यानी एक चेकिंग करना कि फॉर्म प्रॉपर तरीके से भरा गया है कि नहीं भरा गया। ये हम किससे कर सकते हैं? JavaScript से। तीसरा फायदा हमको मिलता है कम्युनिकेटिंग विद द सर्वर. इसके लिए हमें पढ़ना होगा एजेक्स, जो हम आगे पढ़ेंगे। इसका मतलब क्या है? जैसे आप गूगल पे कुछ सर्च करते हैं, सर्च करते हैं तो आप जैसे ही लिखते हैं आपको एक सजेशन लिस्ट दिखाई देने लगती है जैसे आपने कुछ टाइप करना स्टार्ट किया, आपने दो तीन लेटर ही टाइप करे हैं, लेकिन वो दो तीन लेटर से स्टार्ट होते हुए जितने शब्द बनते होंगे जो काफ़ी ज़्यादा फ्रिक्वेंटली सर्च किए जाते हैं, उसकी एक लिस्ट आपको दिखने लगती है। तो ये कैसे होता है? ये ऐसे होता है कि आपने जैसे ही कुछ टाइप किया, वो डेटा सर्वर पे जाता है और सर्वर से सजेशन लिस्ट लेकर आता है और यहाँ डिस्प्ले होता है। पर हमने तो कहीं क्लिक नहीं करा, हमने सिर्फ टाइप ही कर रहे थे और सर्वर पे रिक्वेस्ट चली गई, वहाँ से रिस्पॉन्स आ गया। ये सब कैसे हो गया? ये हो गया JavaScript की मदद से, और इस टेक्नोलॉजी को हम बोलते हैं एजेक्स, जो हम पढ़ेंगे आगे। तो ये JavaScript का एक मेन काम हो गया और इसके कारण हमारा यूज़र एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो जाता है। यानी अच्छा, एक और बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इसका, आप फेसबुक तो यूज़ करते ही होंगे, तो अगर आपने फेसबुक यूज़ किया है तो आपने देखा है जो वॉल पे पोस्ट आती हैं, आप स्क्रॉल करते हैं नीचे आता जाता है, पर स्क्रॉल करते जाएं करते जाएं वो तो इन्फाइनाइट तक स्क्रॉल करते ही जाते हैं आप, और जब स्क्रॉल करते हैं तो वो नया कंटेंट लोड करता है। मतलब आप सोच सकते हैं कि पेज शुरुआत में कितने कंटेंट के साथ आया होगा, एक पेज पे कुछ पोस्ट होंगी, लेकिन आप स्क्रॉल करते जाते हैं तो पोस्ट बढ़ती भी जाती है। ये इतनी सारी पोस्ट आप स्क्रॉल करते जा रहे हैं, पोस्ट बढ़ती जा रही है, ये कैसे हो रहा है? ये ऐसे हो रहा है कि आपका स्क्रॉल एक लिमिट के नीचे जब आता है तो सर्वर पे रिक्वेस्ट जाती है और वहाँ से नया डेटा फैच होकर आता है। ये भी कैसे हो रहा है? JavaScript की मदद से। तो कम्युनिकेटिंग विद सर्वर, ये इसका एक काम। चौथा काम है रीड राइट HTML element. मतलब with the help of JavaScript we can handle the whole HTML. HTML ही नहीं, हम CSS को भी JavaScript से कंट्रोल कर सकते हैं। यानी मैं JavaScript के ज़रिए HTML का नया एलिमेंट बना सकता हूँ। मतलब पहले मेरे पेज पे बटन नहीं थी, लेकिन वो बटन यूज़र के कुछ एक्शन परफॉर्म करने से बन गई, तो ये मैं करवा सकता हूँ। मैं उस किसी HTML एलिमेंट को एक्सेस कर सकता हूँ, उस HTML एलिमेंट के कंटेंट को चेंज कर सकता हूँ। हो सकता है कि यूज़र जैसे ही एक पर्टिकुलर जगह क्लिक करता है वैसे ही पैराग्राफ का कंटेंट चेंज हो जाता है। तो ये मैं करवा सकता हूँ with the help of JavaScript. तो JavaScript के ये चार मेन काम हैं। JavaScript जो है वो क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। आप इतना तो समझते हैं कि जब भी आप कोई वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए कहीं क्लिक करते हैं या यूआरएल लिखकर एंटर करते हैं तो रिक्वेस्ट जाती होगी सर्वर पे, सर्वर यानी एक दूसरा कंप्यूटर, और वहाँ से रिस्पॉन्स आता है जो आपको आपकी स्क्रीन पे दिखता है। JavaScript का प्रोग्राम सर्वर से बिना रन हुए आपके कंप्यूटर तक आ जाता है और आपके कंप्यूटर में ही JavaScript का कोड रन होता है और उसका आउटपुट आपको स्क्रीन पे दिखता है। इसीलिए JavaScript को हम क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज बोलते हैं, क्योंकि वो रन क्लाइंट मशीन पे हो रहा है, यानी हमारी मशीन पे हो रहा है। तो JavaScript is a client side scripting language.
JavaScript का जो इंटरप्रेटर होता है, जो JavaScript के कोड को एक्चुअल में एग्जीक्यूट करवाएगा, वो सॉफ्टवेयर आजकल ब्राउज़र के साथ आता ही, क्योंकि JavaScript आज की डेट में इतनी पॉपुलर स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है कि हर ब्राउज़र उसको सपोर्ट करता है। तो आप अगर देखें तो दूसरी कई स्क्रिप्टिंग लैंग्वेजेस हैं जिनके लिए आपको इंटरप्रेटर्स डाउनलोड करने पड़ेंगे, तब जाके आपका ब्राउज़र उन लैंग्वेजेस को समझ पाएगा। लेकिन JavaScript के लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी आपको डाउनलोड नहीं करना है। JavaScript को आपका ब्राउज़र समझता है क्योंकि उसके पास JavaScript इंटरप्रेटर है। तो जब भी एक वेब पेज में, एक HTML फाइल में कोड को ब्राउज़र रीड करता है, तो जैसे ही JavaScript का कोड आता है वैसे ही ब्राउज़र JavaScript इंटरप्रेटर से कहता है कि इस कोड को पढ़ो और इंटरप्रेट करो, और JavaScript इंटरप्रेटर ब्राउज़र के कहने पर वो काम करता है। इस तरीके से पेज में JavaScript की कोड को भी ब्राउज़र के द्वारा रन करवा लिया जाता है। ब्राउज़र के पास इंटरप्रेटर होता ही है, JavaScript का इंटरप्रेटर होता है, लेकिन किसी कारण से नहीं है तो आप इसको अलग से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि हमें JavaScript का कोड कहाँ लिखना है। इसको लिखने के दो तरीके हैं। या तो आप JavaScript का कोड उसी HTML फाइल में लिख दें जिस फाइल के अंदर आपको स्क्रिप्टिंग अप्लाई करनी है, यानी जिसके HTML एलिमेंट पेज पर आपको स्क्रिप्टिंग अप्लाई करनी है। तो अगर मतलब नहीं समझ में आ रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा डायग्राम से समझाता हूँ। मान लीजिए आपने एक HTML फाइल बनाई है, ये है डॉट HTML फाइल। इस फाइल के अंदर आपने कुछ JavaScript अप्लाई करना चाहा तो आप क्या करेंगे, इसी के अंदर JavaScript का कोड लिख देंगे। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका ये है कि ये मेरी HTML फाइल है, ठीक है, और इस फाइल पर मुझे JavaScript अप्लाई करनी है, पर मैं JavaScript का कोड इसके अंदर लिखने की बजाय एक अलग फाइल में लिख देता हूं और इसका एक्सटेंशन होगा डॉट JS JavaScript के लिए, और इस फाइल का जिक्र मैं HTML फाइल में कर देता हूं ताकि लिंकिंग हो जाए। दो तरीके, या तो मैं बाहर दूसरी फाइल में JavaScript लिख रहा हूं या उसी फाइल में लिख रहा हूं। अब अगर मैं HTML फाइल में ही JavaScript लिख रहा हूं तो मुझे किसी तरीके से मेंशन करना पड़ेगा कि ये जो कोड है ये HTML कोड नहीं है, ये JavaScript कोड है। तो मुझे यहाँ पर टैग लगाने पड़ेंगे। कौन से टैग? यहाँ पर एक टैग होता है स्क्रिप्ट टैग, तो मुझे यहाँ लगाना पड़ेगा स्क्रिप्ट टैग। कैसा होता है? आप लिखेंगे script tag open, script tag close. इसके बीच में आपको JavaScript का कोड लिखना है। स्क्रिप्ट टैग में एक इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट होता है टाइप, जिसकी वैल्यू आप लिखते हैं टेक्स्ट ऑब्लिक JavaScript. और अगर आप एक्सटर्नल फाइल में JavaScript का कोड लिखना चाह रहे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। एक्सटर्नल फाइल मतलब इस फाइल में अगर आपने JavaScript का कोड लिखा है तो एक बात का ध्यान रखिएगा, स्क्रिप्ट टैग जैसा कि आप यहाँ लगा रहे थे वो डॉट JS फ़ाइल में नहीं लिखना है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप HTML फ़ाइल के अंदर JavaScript का कोड एम्बेड कर रहे थे तो आपने स्क्रिप्ट टैग लगाया था। कैसा? ऐसा। लेकिन तब जब आप HTML फ़ाइल के अंदर JavaScript लिख रहे हैं। अब मैं कह रहा हूं कि आप JavaScript का कोड एक अलग फाइल में लिख रहे हैं जिसका एक्सटेंशन है डॉट JS. इस फाइल में कोई स्क्रिप्ट टैग नहीं लगाया जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, क्योंकि ये JavaScript फाइल का कोड इस पेज कर इस पेज के लिए है, HTML पेज के लिए, तो मुझे इस JavaScript का जिक्र इस HTML फ़ाइल में करना होगा ताकि ये JavaScript इस पेज के लिए अप्लाई हो सके। ऐसा करने के लिए मैं HTML फ़ाइल में स्क्रिप्ट टैग लिखूंगा। स्क्रिप्ट टैग कैसे लिखूंगा इसको समझते हैं। तो मैं यहाँ HTML फ़ाइल में इस जगह पर क्या लिखने वाला हूँ, मैं लिखने वाला हूँ स्क्रिप्ट, ठीक है, स्क्रिप्ट टैग, और इसमें एक एट्रीब्यूट रहेगा टाइप, जिसकी वैल्यू होगी टेक्स्ट ऑब्लिक JavaScript, ठीक है, ओके। लेकिन अभी मेरा स्क्रिप्ट टैग ख़त्म नहीं हुआ है, इसमें एक और एट्रीब्यूट हम लिखेंगे S R C, that is source, और इसकी वैल्यू के रूप में इस फाइल का नाम लिखेंगे। जैसे मान लीजिए इस फाइल का नाम है J one dot J S, तो मैं यहाँ लिखूंगा J one dot J S, ठीक है। अब अगर ये फाइल सेम फोल्डर में है तो आप सीधे फाइल का नाम लिखेंगे, अगर अलग फोल्डर में है तो आपको पूरा पाथ यहाँ लिखना होगा। और ये आपने स्क्रिप्ट टैग कर दिया क्लोज। इसके बाद आप स्क्रिप्ट टैग का क्लोजिंग टैग भी लगाएंगे, स्क्रिप्ट। ध्यान रखिएगा कि आपने सोचा कि ये दोनों स्क्रिप्ट टैग स्टार्ट और क्लोज के बीच में मैं JavaScript का कोड लिख दूं, ये अलाउड नहीं है। या तो स्क्रिप्ट टैग मैं इसलिए लगा रहा हूं कि मुझे एक्सटर्नल JavaScript फाइल को इंक्लूड करना है, या फिर मैं इसलिए लगा रहा हूं कि मुझे उसके बीच में कोड लिखना है। तो दोनों में फ़र्क क्या है, ये एस आर सी एट्रीब्यूट का।
तो यदि ऐसा भी आपका क्वेश्चन हो सकता है कि एक पेज पर मैं दोनों चीज़ें अप्लाई करना चाह रहा हूँ, यानी कुछ JavaScript यहाँ लिखना चाहता हूँ और एक JavaScript फाइल के कोड को भी इंक्लूड करना चाहता हूँ, तो आपको स्क्रिप्ट टैग दो बार लगाने होंगे, एक बार एक्सटर्नल फाइल को इंक्लूड करने के लिए और दूसरी बार अपना JavaScript का कोड यहीं पर लिखने के लिए। तो ये दो तरीके हैं, बाकी कोडिंग के ज़रिए भी हम चीज़ों को समझेंगे और हमारे JavaScript के आगे की वीडियोस में हम कोडिंग सीखेंगे तो आपको और ज़्यादा क्लियरिटी आएगी। लेकिन फ़िलहाल जितना JavaScript का इंट्रोडक्शन बेसिकली रिक्वायर्ड था, I hope वो आपको समझ में आया होगा। और यदि आपको समझ में आया तो आप इसको लाइक ज़रूर करिए, आप इस चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करिएगा ताकि इस तरह के और वीडियोस जब मैं अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको मिल सके। आप मेरी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें www.mysirg.com। इस वेबसाइट पर और भी कई सारे वीडियोस आपको मिलेंगे, C, C plus plus, Java, P H P, data structure, D B M S, programming exercise, campus preparation और भी बहुत सारे। तो ये सारे वीडियोस आपको इस साइट पे मिलेंगे बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड मैनर में। मैं हर रोज़ वीडियो अपलोड करता हूँ तो आपको उसकी जानकारी भी यहाँ से मिल जाएगी कि कब मैं कौन से वीडियोस अपलोड करने वाला हूँ और रिसेंटली मैंने अभी कौन से वीडियोस अपलोड करें। इसके अलावा मैं आपसे ये भी रिक्वेस्ट करूँगा, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इसको अपने फेसबुक वॉल पे भी Share करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियोस पहुँच सकें। Thank you.